Hey guys in this video I am breaking down the best tablets in 2023 So guys आप एक ऐसा tablet ढूण रहे हैं जो कि आपके बजट के साथ साथ आपको हर वो फीचर्स प्रोवाइड कर सके जो कि एक टैबलेट में होना काफी जरूरी है मतलब यहाँ पर आप ओनलाइन क्लास, वीडियो कॉलिंग, नोट्स, यूटूब जैसे वर्क के साथ साथ हाई प्रोफाल गेम्पस भी एजिली रन कर सके तो आप एकदम सही जगे आये हैं इस वीडियो में टोटल 5 टैबलेट को सेलेक्ट किया है प्राइज यहाँ पे 10-15,000 उपीस तक की रखी है कुछ टैबलेट की प्राइज आपको थोड़ी सी ज़ादा लग सकती है बट टरस्ट मी इस प्राइज इंच में ये टैबलेट आपके वन टाइम इनवेस्टमेंट टैबलेट हो सकते हैं एक और बात काफी डीप रिसर्च के बाद इन्हें इस लिस्ट में लिया गया है वीडियो मेंट तक बने रेना बागी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए जिससे कि आपको इसी तरह की वीडियो देखने को मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं आज किस वीडियो को लिस्ट में एट नमर 5 पर आने वाला टैबलेट आपको पैना सुनी की तरफ से टैब 8 देखने को मिलता है अब गैज ये टैबलेट इस्पेशली उन लोग के लिए है जिनको एक नॉर्मल वर्क लाइक वीडियो कॉलिंग, ओनलाइन क्लास, यूटूब जैसा वर्क करना हो और उनका बजट फिक्स 10,000 रुपीज तक का है तो ये उनके लिए बेस्ट है डिजाइन आप देखी सकते हैं प्रीमिम क्वालिटी के साथ साथ मैटल बैक पैनल यहाँ पे आपको मिल जाता है प्रोसेसर में यहाँ पे आपको मीडिया टेक का 2 गीगा हर्ट्स ओक्ता कोर प्रोसेसर मिलता है जोकि Android 9 ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ में आता है इस टैबलेट में आपको 8 इंचिस की डिस्प्लेय मिल जाती है जोकि SD 1280-800 रिजोलुशन प्रोइड करता है कैमरे में आपको 8 मेगा पिक्सल का बैक 5 मेगा पिक्सल का फ्रन्ट कैमरा मिल जाता है स्पैसिफिकिशन की बात करें तो यहां पे आपको 3GB RAM 32GB Storage Wi-Fi 4G Light Voice Calling Dual SIM Card Slots 5100MH Battery Micro USB Cable जैसे कई सारे फीचर्स यहां पे आपको मिल जाएंगे बात करें इसकी प्राइस की तो यह आपको अराउंड 10,000 रुपीज में Amazon पे देखने को मिल जाएगा सो गईज 10,000 रुपीज की प्राइस जैंच में अगर आपको नॉर्मल वर्क के लिए कोई अच्छा सा टैबलेट लेना है तो आप इसे कंसिडर कर सकते हैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखिए वहाँ से जाके आप इसे एजिली चेक आउट कर सकते हैं अभी गईज एट नमर फॉर पे आने वाला टैबलेट आपको नोकिया की तरफ से टी टैन देखने को मिलता है गईज ये एक नूली लॉंस्ट एंडोइड टैबलेट है जो कि 10,000 रुपीज की प्राइस जिंच में आने वाले सभी टैबलेट को पीछे छोड़ता है यहाँ पे आप आप ओनलाइन क्लास, यूटूब, वीडियो कॉलिंग जैसे सभी तरह के वर्क इजिली परफॉर्म कर सकते हैं यह भी 8 इंच की डिस्प्ले के साथ में आने वाला टैबलेट है जिसमें आपको SD Plus 1280-800 resolution मिल जाता है यहाँ पे आपको 8 Megapixel का Back, 2 Megapixel का Front Camera देखने को मिल जाता है जो कि Document Photos and Video Calling के लिए सफिशेंट है डिजैन आप दे की सकते हैं Premium Ergonomic Design के साथ में Plastic Build and Backside में आपको Nokia की Branding मिल जाती है प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पे आपको Unisock T606 Chipset मिल जाता है जो कि 1.6 GHz Speed के साथ में आता है बाकि RAM and Storage में आपको 3GB की RAM, 32GB का Storage मिल जाता है फीचर्स में यहाँ पे आपको Android 12, AI Face Unlock, Wi-Fi, 5200 mAh पैटरी, Security Updates, USB Type-C Port, 3.5mm Audio Jack, Bluetooth 5 जैसे कई सारे फीचर्स यहाँ पे आपको मिल जाएंगे अब बात करें इसकी प्राइस की तो यह आपको around 10,500 रूपीज में Amazon पे देखने को मिल जाएगा इस प्राइस डेंच में आपको इतने सारे फीचर्स मिल रहे हैं, बागी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखिए, वहाँ से जाके आप इसे easily चेक आउट कर सकते हैं काईज लिस्ट में एट नमर 3 पे आने वाला टैबलेट आपको Samsung की तरफ से Galaxy Tab A7 Lite देखने को मिलता है अब गाईज यह एक advanced टैबलेट है जो कि कई सारे फीचर्स के साथ में आता है, सबसे पहले आप इसकी डिजाइन देखिए ergonomic design and slim bezels के साथ में back panel totally metal frame का बनाया हुआ है, डिस्प्ले में आपको 8.7 inch की immersive display मिल जाती है जो कि full HD 1340 to 800 pixels resolution के साथ में आता है, बाकी 3 GB की RAM, 32 GB की internal storage, 8 megapixel का rear and 2 megapixel का front facing camera यहाँ पे आपको मिल जाता है प्रोसेसर में यहाँ पे आपको MediaTek MT8760 प्रोसेसर मिल जाता है, जो कि सभी तरह के work like gaming, online class, YouTube, video calling जैसे सभी तरह के work easily perform करता है फीचर्स में यहाँ पे आपको Dolby Atmos, Android 11, Wi-Fi only, 5100 mAh battery, security updates, USB Type-C port, 3.5 mm audio jack, Bluetooth 5 जैसे सभी तरह के फीचर्स यहाँ पे आपको मिल जाएंगे बात करें इसकी price की, तो यह आपको around 11,500 रूपीज में Amazon पे देखने को मिल जाएगा So guys, इस price range में यह tablet काफी बढ़िया है, अगर आप इसे खरीना चाहें तो link नीचे description में डाल रखिये, वहाँ से जाके आप इसे easily check out कर सकते हैं So guys, लिस्ट में at number 2 पे आने वाला tablet आपको again Samsung की तरफ से Galaxy Tab A8 देखने को मिलता है अभी guys, यह पहले वाले tablet का ही upgraded version है, जिसमें आपको कई सारे advanced features extra मिल जाते हैं Design आप देखी सकते हैं, slim body के साथ में premium ergonomic metal finish यहाँ पे आपको मिल जाती है यह tablet 10.5 इंच की display के साथ में आता है, जो की full HD 1922 1200 resolution pixels के साथ में आता है Specifications में यहाँ पे आपको 3GB की RAM, 32GB storage, Android 11, 8MP back, 5MP front camera, auto sync, Wi-Fi only, 7040 mAh battery, quad Dolby speakers, 15W fast charging जैसे सभी तरह के features यहाँ पे आपको मिल जाएंगे बागी processor में आपको Unisox T618 chipset मिल जाता है, जो की 2 GHz speed के साथ में आता है सो यहाँ पे आप multitasking work के साथ साथ gaming भी काफी अच्छे से कर सकते हैं, अब बात करें इसकी price की, तो यह आपको around 13,600 रूपीज में Amazon पे देखने को मिल जाएगी बाकि अगर आप इसे offers में try करे, तो यह आपको और भी कम price में देखने को मिल जाएगा इस price range में अगर आपको एक advanced feature वाला अच्छा सा tablet लेना है, तो आप इसे consider कर सकते हैं, लिंक नीचे description में डाल रखिए, वहाँ से जाके आप इसे easily check out कर सकते हैं लास्ट नमर वन पर आने वाला tablet आपको realme की तरफ से realme pad देखने को मिलता है, अब यह हमारी इस लिस्ट का one of the best tablet है, जो कि होने को तो थोड़ा सा महेंगा है, बढ़ ट्रस्ट मी इस price range में यह tablet वो सभी features provide करता है, जो कि आपको high-end tablets में देखने को मिलते हैं, मतलब यहाँ यहाँ पे आप online class, video calling, youtube जैसे work तो easily कर ही सकते हैं, साथ में आप Asphalt, PUBG जैसे high profile games easily play कर सकते हैं, डिजाइन आप देखी सकते हैं, premium metallic flinch के साथ में काफी lightweight इसे बनाया गया है, बाकि important thing, यह एक wifi variant है जिसमें आपको sim support नहीं मिलता, 10.5 इंच की यहाँ पे आपको full HD display मिल जाती ह है, जिसमें total 2200 pixels resolution देखने को मिलता है, यह भी काफी बढ़िया है, प्रोसेसर में यहाँ पे आपको MediaTek Halo G80 processor देखने को मिलता है, जो कि इस list का best processor है, बाकि features में यहाँ पे आपको 3GB RAM, 32GB storage, 8MP back and front camera, Android 11, Wi-Fi only, 7100 mAh battery, speakers, fast charging, USB port, 3.5 mm audio jack, Bluetooth 5 जैसे कई सारे features यहाँ पे आपको मिल जाएंगे, बात करें इसकी price की, तो यह आपको around 13,900 रूपीज में Amazon पे देखने को मिल जाएगा, बाकि अगर आप इसे offers में try करें, तो यह आपको और भी कम price में देखने को मिल सकता है, मैंने link नीचे description में डाल रखिए, वहाँ से जाकि आप इसे easily check out कर सकते हैं, नए topic के साथ में इसे हैं कर वह आपकों में always do to me. कर दोंद may दो आपक हैं, ऑपके साथ में खampुदी कенमें, तो इसे हैं, जाप हैं मुदाने के आपकों में कि मुदा में रुदाने का ओन. झाल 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 झाल